दोस्तों कुछ दूनों पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको best duplex printer बट laser printer बताया था और वो वीडियो आपने बहुत जादा पसंद किया पर उसी वीडियो के बाद आपने से बहुत सारे लोगों ने मुझे ये query किये comment किया कि मुझे duplex printer तो लेना है पर वो ink tank printer होना चाहिए फिर चाहे वो color हो या फिर black and white तो दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको चार ऐसे printer बताऊंगा जो duplex हैं और उनमें से दो ऐसे हैं जो आपको black and white के साथ साथ color printing देते हैं और दो ऐसे हैं जो आप केवल monochrome यूज के लिए use कर सकते हैं और ये चार से वो printer हैं ये जानने के लिए video ध्यान से देखते रहे हैं मैं हूँ Amit और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल online जुगाड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और bell बटन को दबा दीजिए जैसे आने वाले वीडियो आप अगर आप auto duplex printer लेने जाएंगे तो market में 25,000 के उपर की रेंज के बहुत सारे printers, बहुत सारे कंपनियों के अलग-अलग models आपको मिल जाएंगे पर अगर आप budget में printer लेना चाहते हों और वो भी auto duplex तो आज इस वीडियो में मैंने आपको चार वो printer suggest किये हैं जो 20,000 रुपए से कम की रेंज में आते हैं और कुछ printer तो अप Canon की तरफ से आने वाला Canon GM-2070 model ये एक monochrome ink tank printer है जो कि auto duplex के feature के साथ आता है, साथ ही ये एक single function printer है, यानि कि आप इससे printing कर सकते हैं, auto duplex printing कर सकते हैं, बट आप इसमें scanning और photocopy नहीं कर सकते हैं, दोस्तों कर printing की speed की बात करें, तो black pages एक मिनट में 13 print कर देगा, दोस्तों ये printer Wi-Fi और networking के feature के साथ आता है, यानि कि आप इससे direct Wi-Fi से print भी कर सकते हैं, अपने phone से connect करके, या फिर किसी Wi-Fi laptop से या Wi-Fi computer से, और अगर आप LAN केबल या networking से इसको जोड़ना चाहते हैं, तो आप वो भी कर सकते हैं, दोस्तों Wi-Fi और networking के लिए यहाँ पर आपको printer में एक physical button भ ये support करता है, अब अगर बात करें कि इस printer को आप कितने में ले सकते हैं, तो दोस्तों इसका price काफी special है, इस printer को जो auto-duplex printing के साथ आता है, आप ले सकते हैं केवल 13,000 रुपे की कीमत में, इस printer और आगे आने वाले सभी printers के link नीचे वीडियो के description में ने दे दिये हैं, तो अगर आपको ज़्यादा detail चाहिए या आज का current price बता करना है, तो आप उन links पर click करके बाकी की detail पता कर सकते हैं, और Canon के इस printer को आप अपने घर के लिए या फिर small office या small business के लिए ले सकते हैं, और सबसे important चीज़ कि ये printer आपको कितने पैसे में एक black printout दे देगा, तो दोस् में monochrome printer, यानि कि black and white printer में जो दूसरा model आ रहा है, वो आ रहा है Epson की तरफ से, और दोस्तों ये printer एक all-in-one printer है, यानि कि इसमें आप photocopy, printing और scanning भी कर सकते हैं, दोस्तों इस printer का model number है Epson EcoTank Monochrome 2140, यानि कि Epson EcoTank 2140, दोस्तों ये पूरी तरह से एक professional printer है, और इसमें अगर printing quantity की बात करें, तो आप एक minute में 39 pages, अप्रॉक्स 40 pages प्रिंट कर सकते हैं, जो आपके business के लिए एक बहुत अच्छी बात है, ये भी एक A4 printer है, और आप इसमें A4 paper तक की printing और scanning कर सकते हैं, दोस्तों ये भी एक auto-duplex printer है, और इसमें आपको ऊपर एक LCD screen भी देखने को मिलती है और साथ में आपको physical buttons भी मिल जाते हैं, जिससे कि आपको अगर printing करनी है, बिना mobile और laptop की मदद से, तो आप इस LCD की मदद से, और in button की मदद से printing भी कर सकते हैं, और दोस्तों अगर इसकी keyword की बात करें, तो ये eco tank printer, जो कि एक monochrome printer है, इसे आप ले सकते हैं, 19,000 रुपे के price मे दोस्तों, monochrome ink tank auto duplex printer के बाद, अब बात कर लेते हैं, color auto duplex ink tank printer की, तो जो सबसे पहले आपके सामने ink tank printer आ रहा है, जो auto duplex printing आपको देगा, वो है HP की तरफ से आने वाला, HP smart tank 617, दोस्तों ये एक smart tank printer है, और आप इसमें smartly printing कर सकते हैं, with ink sense technology, और दोस्तों ये wifi, USB, और Bluetooth connectivity के साथ आता है, यानि कि आपको इसमें connectivity के सारे option मिल जाते हैं, दोस्तों ये एक all-in-one ink tank printer है, यानि कि आप इसमें print, scan और photocopy भी कर सकते हैं, दोस्तों ये पूरी तरह से एक professional printer है, और आप इसको अपने business के लिए use कर सकते हैं, क्योंकि ये एक बार refill करने पर 8000 black printouts और 6000 color print out आपको बड़ी आसानी से दे देगा, और अगर printing cost की बात करें, तो केवल 10 पैसे में, जिया, केवल 10 पैसे में आपको एक black printout और color printout केवल 20 पैसे में आपको मिलने वाला है, और आप इसमें auto duplex printing तो करी सकते हैं, साथ ही आप इसको mobile के smart app, जो HP का smart app आता है, उसके साथ भी connect करके direct mobile से printing कर सकते हैं, और अगर cost की बात करें कि आप ये printer कितने में ले सकते हैं, तो केवल 16,000 रुपे में आप इस printer को खरीच सकते हैं, आपको मैंने पहले ही बता दिया है कि links नीचे वीडियो के description में दिये गए हैं, जोसरों ये वीडियो और इस चैनल पे बनाए गया ह और अगर आप इस चैनल पर और भी ऐसे ही अपने काम की वीडियो देखना चाहते हैं, तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लिए, अब दोस्तों जो हमारा next printer है, ये Epson की तरफ से आता है, और इसका model लंबर है Epson L 4160, 4160, दोस्तों ये एक professional printer है, और ये USB की connectivity के साथ, Wi-Fi और Wi-Fi direct के connectivity के साथ भी आता है, इसकी जो printing cost है, यानि कि paper की जो printing cost है, वो black paper के लिए किवल 12 पैसे और color printout के लिए only 20 पैसे पड़ती है, और अगर एक बार आप bottle refill कर देते हैं, तो आप 6000 color printouts ले सकते हैं, और 7500 यानि कि 7500 black printout ले सकते हैं, और हाँ ये borderless printing भी करता है, दोस्तों अगर speed की बात करें, तो black printout एक मिनट में 33 देता है, और color 15 printouts एक मिनट में निकाल देता है, ये Windows के सभी version को support करता है, और साथ ही आप इसको macOS से भी print कर सकते हैं, और ये Google Cloud print को भी support करता है, साथ ही Epson का जो smart app है, आप उससे भी इसकी printing कर सकते हैं, दोस्तों ये पूरी तरह एक professional printer है, और अगर आप अपने business के लिए इसको लेना चाहते हैं, तो ये best choice होगी, वैसे ये printer बहुत demand में रहता है, और बहुत कम available रहता है, मैंने नीचे link दिया है, आप वहाँ पर click करके इसके availability और current का price पता कर सकते हैं, वैसे इसका price around 17 to 18,000 रहता है, लेकिन अगर ये model available नहीं हो, तो इसका upgrade version, यानि कि आप Epson L 42 साथ भी ले सकते हैं, जो same features के साथ आता है, तो दोस्तों ये थे वो चार printer, जिन्हें आप auto duplex printing के लिए ले सकते हैं, तो वीडियो अगर अच्छा लगा, तो like करिए, कोई मन में question आ रहा है, तो comment करिए, मैं reply जरूर दूँगा, औ और इस वीडियो को share जरूर करिएगा, और चैनल पर पहली बार आए हैं, तो subscribe पर लिजे, मिलते हैं किसे एक लिए वीडियो में, तब तक के लिए मस्त रहिए, स्वस्त रहिए, और अपना ख्याल रहिए